सबी का हारदिक स्वागत है अपने यूटूब चैनल के उपर हमने देखा है कि गाई की जो बच्ची आए वो पहले दिन हमने छोड़ी थी तो पूरा दिन ही वो दूद पीकर उसकी मा को परिशन करती थी अभी 20-22 दिन हो गये है बच्चीय को छोड़ने के लिए तो अपने आप से ही उसका ध्यान गास की तरब और चरणे की तरब गया है अभी फिलाल वो मा को फरिशन इतनी जादा नहीं करती थी इतनी पहले करती थी और उसके साथ साथ उसको समझ में आया है कि गास खानी है और उसकी भूग भी बड़ी है उसके साथ जो एक जगवपर बांद कर गाय को हम रखते है पुरा दिन बर और बरसब की दिनों में कीचड पक्की मच्चर उसके उपर आमला करते है उससे जो बच्चिया और गाय परिशान होती है उससे अभी खुले में छोड़ते है तो गाई भी और बच्चे अभी फ्रेश हो जाती है और उसको चरने की आदद भी फिलाल लगी है समय की सबसे उचर रही है, पानी पी रही है और एक फ्रेश बच्चे रहेती है उसके साथ-साथ यदि आपने समय पर वच्छिया को चराने के लिए छोड़ा तो वो आकरमान से बढ़ी होगी और समय पर आएगी और एक अच्छी नसल हमें बिलेगी इसलिए गाय की बच्चिया जो है वो पाच्छे मैने के बाद उसके मा के साथ जंगल में चराने के लिए छोड़ने चाहिए आपको दीए वीडियो अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए